दोस्तों, सब जानते हैं कि श्रीदेवी और माधुरी दीक्षित अपने ज़माने में एक दूसरे की ज़बरदस्त राइवल रही, लेकिन माधुरी दीक्षित की सफलता में श्रीदेवी के चूजी स्वभाव का सबसे बड़ा हाथ रहा है। दरअसल माधुरी की जो फिल्में काफ़ी कामयाब साबित हुई, उनमें से अधिकांश पहले श्रीदेवी को ही ऑफर हुई थी, लेकिन श्रीदेवी उन दिनों काफ़ी सोच समझकर ही फिल्में स्वीकार करती थी। ऐसी कई फिल्में थी जिनका ऑफर श्रीदेवी ने ठुकरा दिया और बाद में वो फिल्में माधुरी दीक्षित को मिली और उन सब फिल्मों से माधुरी दीक्षित को स्टार बना दिया। उन्हीं फिल्मों से एक फिल्म थी बेटा, जिसने माधुरी को धक धक गर्ल का खिताब दिया। आइए जानते हैं इस फिल्म को श्रीदेवी ने क्यों ठुकराया और यह फिल्म माधुरी दीक्षित को कैसी मिली। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस द बेल आइकन. 1990 में फिल्म दिल की धमाकेदार कामयाबी के बाद Indra Kumar एक बड़ी फिल्म बनाना चाहते थे और उसके लिए उन्हें बड़े स्टार्स की ज़रूरत थी। जब फिल्म बेटा की स्क्रिप्ट उनके पास आई तो उन्होंने इस फिल्म में अनिल कपूर के साथ श्रीदेवी को कास्ट करने की योजना बनाई। जब Indra Kumar इस फिल्म का ऑफर लेकर श्रीदेवी के पास गए तो उन्हें भी स्क्रिप्ट अच्छी लगी, लेकिन जब उन्होंने हीरो के रूप में अनिल कपूर का नाम सुना तो वो सोच में पड़ गईं। दरअसल श्रीदेवी अनिल कपूर के साथ काम नहीं करना चाहती थी। इसकी वजह यह थी कि श्रीदेवी तब तक अनिल कपूर के साथ कई फिल्मों में काम कर चुकी थी और उनका ख्याल था कि दर्शक इतनी फिल्मों में अनिल कपूर के साथ उन्हें देख देख कर बोर हो चुके हैं, इसलिए श्रीदेवी ने फिल्म में अनिल की जगह किसी और को कास्ट करने की शर्त रख दी। श्रीदेवी की इस शर्त से Indra Kumar को भी ज़्यादा परेशानी नहीं थी, लेकिन हीरोइन प्रधान इस फिल्म में कोई भी बड़ा एक्टर काम करने को तैयार ही नहीं हुआ, तो श्रीदेवी ने भी फिल्म में काम करने से इनकार कर दिया। श्रीदेवी के इनकार के बाद अनिल कपूर और boney kapoor फिल्म में माधुरी दीक्षित को कास्ट करने की जिद करने लगे और Indra Kumar ने भी उनके फैसले को मान लिया। बेटा काफ़ी कामयाब फिल्म रही और फिल्म का गाना धक धक ने तो कोहराम ही मचा दिया था। अगर इस फिल्म में कोई बड़ा एक्टर काम करने को तैयार हो जाता तो धक धक गर्ल का खिताब माधुरी की बजाय श्रीदेवी के नाम होता। आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा please comment, like and share this video. फिर हम मिलेंगे एक नई इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। जब तक के लिए good bye and thanks for watching.